इस कहानी की शुरुआत में हमें बताया जाता है कि एक माइन के अंदर में धमाका होने की वजह से छह वर्कर उसी के अंदर में फंस गए थे और जब रेस्क्यू टीम माइन के अंदर में आते हैं तो इन्हें बस पांच डेड बॉडी के साथ एक सर्वाइवर भी मिल जाता है और इस सर्वाइवर का नाम हैरी है। हैरी की कंडीशन बहुत ही ज्यादा खराब थी, इसलिए इसे शहर के हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया जाता है। जब वर्कर की डेड बॉडी को चेक किया जाता है तो इन सभी को पता चलता है कि इन सभी को एक कुल्हाड़ी से मारा है और इन सभी को जान से मारने वाला कोई और नहीं बल्कि हैरी है। इसके बाद हम एक साल के बाद उसी हॉस्पिटल का सीन देखते हैं। जब वहाँ की नर्स हैरी के पास में जाती है तो वह हैरी को अपने जगह पर न देखकर काफी ज्यादा घबरा जाती है। इसके बाद इस हॉस्पिटल में पुलिस ऑफिसर आ जाते हैं और यह देखते हैं कि हैरी ने हॉस्पिटल में सभी लोगों को जान से मार दिया है। इसी बीच इन सभी पुलिस वालों को इसी हॉस्पिटल के नर्स का तीर एक चॉकलेट बॉक्स में मिलता है। इसके बाद हम टॉम और उसकी गर्लफ्रेंड सारा और इसके साथ इनके बाकी के दोस्त उस माइन में पार्टी करने के लिए आई थी और यह माइन किसी और का नहीं बल्कि टॉम का है। जब टॉम ड्रिंक लाने के लिए अपनी गाड़ी की ओर जाता है तभी इसकी गर्लफ्रेंड सारा माइन के और भी अंदर में चली जाती है और तभी माइन के अंदर में इसका दोस्त नजर आता है जो हैरी का मास्क पहनकर सारा को डराने की कोशिश करता है। लेकिन इन सभी को क्या पता कि इनकी पार्टी अब माता में चेंज होने वाली है। तभी वहाँ पर हैरी इस लड़के पर अटैक करके इसकी आंख बाहर निकाल देता है, जिसकी वजह से इस लड़के की यहीं पर मौत हो जाती है। तभी सारा देखती है कि इसके काफी सारे दोस्त अब मारे जा चुके हैं, लेकिन तभी वहाँ पर सारा का दोस्त एलेक्स आकर इसे छिपा लेता है, जिसकी वजह से हैरी सारा को देख नहीं पाता। लेकिन तभी वहाँ पर इनका एक दोस्त आने लगता है और एलेक्स अपने दोस्त को इशारा करते हुए इसे यहाँ से जाने के लिए कहता है, लेकिन तब तक इसे हैरी देख लिया था और इस पर अटैक करके इसे भी जान से मार देता है। यह देखकर ये दोनों ही यहाँ से भागने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी अचानक से एलेक्स रास्ते में गिर जाता है। तभी सारा हैरी का ध्यान भटकाने की कोशिश करती है और इसके बाद इनकी एक दोस्त हैरी के ऊपर में हमला करती है, लेकिन हैरी इस लड़की पर हमला करके इसे बहुत ही बुरी तरीके से जान से मार देता है। तभी वहाँ पर टॉम भी आ जाता है और यह सब देखकर टॉम काफी ज्यादा हैरान हो गया था, लेकिन इससे पहले कि यह यहाँ से भाग पाए हैरी इसे पकड़ लेता है और दूसरी ओर इसकी गर्लफ्रेंड सारा और इसका दोस्त एलेक्स यहाँ से निकल जाते हैं। जब टॉम को हैरी जान से मारने वाला होता है तभी वहाँ पर पुलिस ऑफिसर आ जाते हैं और हैरी के ऊपर में अंधाधुंध गोलियां चलाने लगते हैं और हैरी इन सभी गोलियों से बचने की कोशिश करता है। और यह सीन यहीं पे कटकर हमें दस सालों के बाद का सीन दिखाया जाता है, जहां पर हम एलेक्स को देखते हैं जो कि एक पुलिस ऑफिसर बन चुका है।
और यह मीडिया को बताता है कि अब हैरी मर चुका है, इसलिए डरने की कोई बात नहीं। इसी बीच हम ये भी देखते हैं कि एलेक्स ने सारा से शादी कर ली और यह बात काफी ज्यादा अजीब है क्योंकि सारा तो टॉम की गर्लफ्रेंड थी, तो उसने एलेक्स से शादी क्यों की। इसके बाद हमें टॉम को दिखाया जाता है जो बेन के पास में आकर उसे कहता है कि मैं अब अपने माइंड को बेचना चाहता हूँ। यह बात सुनकर बेन बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि माइन बेचने की वजह से कई लोग बेरोजगार हो जाएंगे, लेकिन टॉम इसके बात को नहीं मानता और यहाँ से निकल कर एक होटल में रुकने के लिए चला जाता है। और हम उसी होटल में एक लड़की को देखते हैं जिसे एक आदमी उसे अब्यूज कर कर वहाँ से जाने लगता है, लेकिन यह लड़की अपने हाथ में एक गन लेकर इसे जान से मारने की धमकी देती है। लेकिन तभी हम देखते हैं कि हैरी अपने हथियार से इस टकले आदमी को जान से मार देता है और यह सब देखकर यह लड़की काफी ज्यादा डर जाती है और अपने रूम में आकर छिप जाती है, लेकिन हैरी इसे ढूंढकर इसे जान से मार देता है। जब पुलिस ऑफिसर एलेक्स यहाँ पर आता है तो यह सब देखकर यह हैरान हो जाता है और इसे कुछ भी समझ में नहीं आता कि यह किया किसने। इसके बाद हम टॉम को देखते हैं जो कि सारा के स्टोर पे जाता है और तभी टॉम को पता चलता है कि सारा ने एलेक्स से शादी कर ली और इनका एक बेटा भी है। इसके बाद हम रात का सीन देखते हैं जहां पर एलेक्स के घर में एक चॉकलेट का बॉक्स आता है और जब एलेक्स इस चॉकलेट के बॉक्स को खोलता है तो इसके अंदर एक इंसानी दिल था और यह देखकर एलेक्स हैरान हो जाता है। इसके बाद हम हॉस्पिटल का सीन देखते हैं जहां पर सारा टॉम को देखती है और उससे पूछती है कि तुम्हें क्या हुआ। टॉम सारा को ज्यादा कुछ नहीं बताता और तभी वहां पर एलेक्स भी आ जाता है और टॉम से कहता है कि सारा अब तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं रही। एलेक्स टॉम को यह भी बताता है कि उन सभी वर्कर्स को हैरी नहीं मार सकता क्योंकि हैरी को 10 साल पहले पुलिस ऑफिसर ने जान से मार दिया था और उसकी डेड बॉडी को जंगल के बीचों बीच में दफना दिया गया है। और इसके बाद एलेक्स अपने कुछ पुलिस ऑफिसर के साथ उसी जगह पे जाते हैं जहां पर हैरी की डेड बॉडी को दफनाया गया था, लेकिन वहां पर हैरी की डेड बॉडी नहीं होती। इसके बाद हम बेन को देखते हैं जिसे अपने घर के आसपास में किसी के होने का एहसास होता है। तभी अचानक से वहां पर हैरी आकर अपने हथियार से इसे जान से मार देता है। इसके बाद हम सारा और मेगन को देखते हैं जो स्टोर बंद करके यहाँ से जाने वाले थे, लेकिन तभी इन दोनों को हैरी की परछाई नजर आती है और यह दोनों उसे देखकर एक रूम में छिप जाते हैं। लेकिन हैरी अपने हथियार से इनके दरवाजे को तोड़ने की कोशिश करता है, इस वजह से ये दोनों ही काफी ज्यादा डर जाते हैं। यह देखकर सारा मेगन को खिड़की से बाहर भेजने की कोशिश करती है और तभी हम देखते हैं कि हैरी भी दरवाजे से हटकर खिड़की पर आ जाता है और मेगन को पकड़कर उसे बहुत ही बेरहमी तरीके से जान से मार देता है और इसकी वजह से सारा बहुत ही ज्यादा डर जाती है और अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से तेजी से भागने की कोशिश करती है। और तभी इसके पास में एलेक्स आ जाता है और ये दोनों मेगन की ऐसी हालत को देखकर काफी ज्यादा डर जाते हैं और दीवार पर यह लिखा होता है कि तुम हमेशा हमेशा के लिए मेरी हो जाओ और यह बात काफी ज्यादा अजीब थी।
इसके बाद हम टॉम को देखते हैं जो सारा को फोन करके कहता है कि मैं तुम्हें कुछ बताना चाहता हूँ, इसलिए तुम्हें मेरे पास में आना होगा। इसके बाद सारा टॉम के पास में चली जाती है और टॉम उससे पूछता है कि एलेक्स के फादर का घर कहाँ पे है, और तभी टॉम उसे यह भी बताता है कि एलेक्स को जो तुम समझ रही हो वह वैसा इंसान नहीं है, बल्कि एलेक्स ही हैरी बनकर लोगों को जान से मार रहा है। लेकिन सारा इसकी बात पर यकीन नहीं करती। तभी सारा के पास में एलेक्स का फोन आ जाता है और एलेक्स सारा से कहता है कि टॉम तुम्हारे लिए एक बहुत ही बड़ा खतरा है, क्योंकि वही हैरी बनकर लोगों को जान से मार रहा है। इसके बाद सारा बहाना कर कर गाड़ी को रुकवाने की कोशिश करती है और इसी वजह से टॉम को आ जाता है बहुत ही ज्यादा गुस्सा और यह गाड़ी नहीं रोकता, जिसके बाद सारा जबरदस्ती गाड़ी को रोकने की कोशिश करती है और इसी वजह से एक एक्सीडेंट हो जाता है। इसके बाद सारा गाड़ी से निकलकर जंगल में भाग जाती है और अपने पति को फोन करती है कि मैं टॉम से दूर आ चुकी हूँ, और एलेक्स उसे कहता है कि पास में ही मेरे फादर का घर है, तुम वहाँ पर चली जाओ। जब सारा इस घर में जाती है तो उसे एक चॉकलेट के बॉक्स में अपनी और एलेक्स की तस्वीर नजर आती है। इसके बाद सारा एक रूम में चली जाती है जहाँ पर उसे बहुत ही सारे चॉकलेट के बॉक्स नजर आते हैं और इतने सारे चॉकलेट के बॉक्स को देखकर उसे अब एलेक्स के ऊपर में शक हो जाता है। तभी वहाँ पर हैरी आ जाता है और सारा के ऊपर हमला करता है, लेकिन सारा हैरी से किसी तरह से बचकर एक माइन के अंदर में चली जाती है। तभी सारा को अपने सामने एलेक्स नजर आता है और सारा एलेक्स को देखकर उसके ऊपर गन पॉइंट करती है और कहती है कि मैंने तुम्हारे फादर के घर पर बहुत ही सारे चॉकलेट के बॉक्स देखे हैं। एलेक्स उसे समझाने की कोशिश करता है कि यह सब कुछ टॉम का काम है और अब वहाँ पर टॉम भी आ जाता है और ये दोनों ही सारा को विश्वास दिलाने की कोशिश करते हैं। तभी एलेक्स सारा से कहता है कि टॉम सात साल से एक मेंटल हॉस्पिटल में था और इसके दिमागी कंडीशन बिल्कुल भी ठीक नहीं थी और अगर तुम्हें मेरी बात पर यकीन नहीं है तो तुम हम दोनों को जान से मार दो। तभी टॉम यह बात सुनकर घबरा जाता है और कहता है कि कोई भी किसी को गोली नहीं मारेगा। टॉम सारा से कहता है कि तुम्हें तो याद ही होगा कि मेगन के डेड बॉडी के पास में क्या लिखा था, और यह सब सुनकर सारा को अब टॉम के ऊपर में शक हो जाता है। यहाँ पर हम ये भी जान पाते हैं कि दस साल पहले टॉम ने हैरी की डेड बॉडी को निकाल कर उसके कपड़े को अपने पास में रख लिया था और तभी एलेक्स टॉम के ऊपर हमला कर देता है और अब इन दोनों के बीच में फाइट होने लगती है, लेकिन अंत में टॉम एलेक्स को जख्मी कर देता है। यह देखकर सारा अपनी गन से टॉम के ऊपर में गोली चलाती है, लेकिन टॉम इसकी गोलियों से बच जाता है। इसके बाद सारा अपने पति एलेक्स को लेकर यहाँ से जाने लगती है, लेकिन तभी वहाँ पर टॉम फिर से आ जाता है और यह देखकर सारा मीथेन गैस के ऊपर में गोली चला देती है, जिसके वजह से वहाँ पर एक जोरदार धमाका होता है। और अब इसके बाद रेस्क्यू टीम उस जगह पर आ जाते हैं। तभी हम देखते हैं कि टॉम अभी तक जिंदा है और यह एक रेस्क्यू टीम के मेंबर को जान से मारकर उसके कपड़े को पहन लेता है और यह कहानी इसी के साथ यहीं पे खत्म हो जाती है।